सारा भैया ना राम राम। ये देख लो भाई, बारह सिंगे। ये जिसके सींग हैं बड़े वाला, ये तो नर है, और जिसके ये छोटे छोटे सींग हैं, बिल्कुल ये इधर वाली जो मेरी तरफ़ देख रही है, ये है मादा। जिसके बड़े सींग होते हैं, वो नर। एक समूह में एक ही होता है ये। ये जो जिसका बड़े हैं, ज़्यादा बड़े वाले हैं, और ये एक के छोटे हैं। ये दोनों आपसरी में खून का संबंध है, जब इस ग्रुप में है। नहीं तो इनका ये है कि एक ग्रुप में सिर्फ़ एक ही मादा होगा एक ही नर, और वो नर वही होगा जो जैसे मानसून समाप्त होती है ना तो इनके सर में जून चलती है खा, खाद चलती है। जब ये सींग इनके आपसरी में लड़ाई करके तोड़ लेते हैं और लास्ट में लड़ाई इतनी लंबी भी चल जाती है कई बार कि जिसके सींग सर के ऊपर होंगे, यानी जो लड़ाई में जीत जाएगा वो उस समूह का बादशाह होगा। और उस ग्रुप में ये मादा जो हैं, तीन या चार मादा हैं और इसमें दो नर हैं। तो ये जो दो नर क्यों है इस ग्रुप में? क्योंकि इनका आपसरी में खून का संबंध है। ये यानी फादर और सन, इनका ये संबंध है। ये जैसे ही जो इन इसका लड़, बच्चा बड़ा होगा, लड़का बड़ा होगा, तो इन दोनों की फिर लड़ाई होगी, यानी फादर की भी और लड़के के भी, और ये फिर अपना अलग ग्रुप चुन लेगा। नमस्कार साथियों, ज़्यादा और जानकारी के लिए आप जुड़े रहें।